अगर आप लोग कम मसाले वाला चिकन खाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए हैं, बहुत ही कम मसाले में हमने इसे तयार किया था, इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा था, बनकर हमारा इस तरह तयार हुआ है, देखिए कितना गला हुआ है ये, बस 15-20 मिनट में हम मारा ये, चिकन तयार हो जाएगा, तो चलिए बनाते हैं, सबसे पहले प्यास को हम लोग इस तरह करश कर लेंगे, आप जैसे चाहें वैसे करश कर लें, इस तरह का करश करने का बजार में मिलता है, आप बहुत आसानी से ला सकते हैं, इसमें हम लोग थोड़ा थोड़ा कर के सारे प्याज को करश करके रख लेंगे यह देखिए इस तरीके का करश हो जाता है तो इस तरीके का हम लोग करश कर लेंगे यह बस हमारे मसाले हैं यह बिल्कुल तीखा नहीं है हरी मिरच है बड़ी वाली चोटी वाली तीखी होती है चार से पांच पीस हमने इसमें रखा है तोड़कर यह लस्चन की कलिया यह थोरा सा साबुत मिर्च है लाल मिर्च उसको इस तरह तोड़कर रख लेंगे अद्रक करश करके इसमें रख लेंगे हम लोग इसलिए कि इसमें अद्रक सही से हमारा करश नहीं हो पाएगा अब इसे हम लोग करश कर लेंगे यह थोरा सा और करश होगा यह करश हो चुका हमारा हमने यह चिकन कर लेग पेस लिया था उसको इस तरह की से कट करके थोरा सा तेल डाल कर हमने इसको फराई कर लिया बहुत ज़्यादा हमें फराई नहीं करना है बस इतना हमारा फराई काफी है गरम मसाला को हमने रोस्ट करके यह प्यास में करश करके डाले हुए है साबुत हमारा गरम मसाला था यह हम लोग सरसो का तेल डाल रहे हैं तेल को गरम कर लें फिर इसमें हम लोग एक चमच नमक डाल देंगे मिक्स करें अब इसमें यह करश किया हुआ प्यास डाल देंगे इसमें हमने गरम मसाला डाल रखा है लाउंग लैंची दारचीनी और यह जाइफल जावितरी सब्था इसमें इसके खुश्वू अच्छी आएगी और यह पिसा हुआ मसाला डाल दिया यह हमारा देगी मेरच है हम लोग लाल मेरच तीखा वाला बिल्कुल नहीं डालेंगे हाई फ्लेम पर हम लोगों ने इसे पांच मिनट तक इस तरह का पका लिया है बहुत जादा फ्राई हमें नहीं करना है बस इतना फ्राई काफी है अब जो हमने यह चिकन को फ्राई किया था हाफ फ्राई अब इसमें दो नुक पीस को डाल देंगे बिल्कुल हलका मसाला था हमारा अब इसे हम लोग थोरा थोरा सा नीचे से यह मसाला लेकर ऊपर डाल देंगे इसमें टेस्ट आने के लिए अब इसको पहले हम लोग हाई फ्लेम पर पांच मिन तक पकाएंगे फिर दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ देंगे हम लोग ढक कर इसे कि यह दस मिनुट हमारा हो चुका है अब इसको पलट लेंगे दूसरी तरफ, फिर 10 मिनट और हम बनाएंगे इसको, अभी एक तरफ मसाला इसका लगा है, दूसरी तरफ और लगेगा, मसाले को थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से मिक्स कर लेंगे, इसको हम लोग दोनों चिकन को एक एक करके इसमें पलट देंगे, देखिए, पानी कितना इसमें निकला है, चिकन का और प्यास का, अभी हमारा थोड़ा सा और गले गई है, खुब जितना गला हो अतना अच्छा टेस्ट इसका होगा, नमक इसी वक्त टेस्ट कर लें, अगर कम है तो डाल देंगे, नमक हमने इसमें तेल में भी रखा था, अब इसको थोड़ा सा इस तरह मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा मसाला इसमें लेकर इस तरीके से हम लोग लगा देंगे, अब इसे ढख कर 10 मिनट और पकाएंगे दोनों तरफ हमारा खोब अच्छी तरीके से गल जाएगा ये देखे 10 मिनट हो चुका है अब हम इसको पानी बहुत ज़ाद है तो थोरा सा हम लोग इसको सुखा लेंगे हाई फ्लेम पर अगर चावल का है तो कम सुखाएंगे अगर रूटी में खानी है तो हम लोग ज़ादा सुखा लेंगे हम लोग इसे चावल में खाएंगे इसलिए हमने इसको शोरबा वाला रखा है बहुत ही अच्छा था चावल में खाने के बाद आप इसको ट्राइ ज़रूर करें आपका कैसा बना कमेंट करके जरूर बता है